Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि IELTS करने से पहले कौन-कौन से डाउट्स आपके माइंड में आते हैं और किन डाउट्स की क्लैरिटी होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपके माइंड में डाउट्स और कन्फ्यूजन्स रहेंगे तो फियर और लो कॉन्फिडेंस भी ऑटोमेटिकली आ जाएगा। ठीक है, ज़्यादातर बच्चों के माइंड में जब वो IELTS करने बैठते हैं, चले जाते हैं कोचिंग सेंटर में, तो बहुत सारे डाउट्स उस टाइम पे आपके माइंड में आएंगे, बहुत सारी कन्फ्यूजन्स आएंगी और टीचर्स क्या होते हैं वो समझ नहीं पाते हैं, वो आपको काफ़ी एडवांस लेवल करवा देते हैं, तो आपको कुछ भी समझ नहीं आता और आप हमेशा डरते रहते हो या फिर लो कॉन्फिडेंट फील करते हो। ओके, ये ज़्यादातर बच्चों के साथ होता है। अब देखिए, IELTS करने से पहले या फिर अगर आप IELTS कर भी रहे हैं तो कौन-कौन से डाउट्स और कन्फ्यूजन्स आपकी पहले क्लियर होनी चाहिए, देन आपको IELTS के लिए जाना चाहिए। ओके, इस वीडियो में हम यही चीज़ें डिस्कस करेंगे। बट, अ, बच्चे, अगर आपके माइंड में ना डाउट्स और कन्फ्यूजन्स रहेंगे ना, तो आपका हमेशा एक डर, एक फियर का माहौल बना रहेगा और हमेशा आप लो कॉन्फिडेंट फील करोगे। जैसे ही आपको क्लैरिटी हो जाएगी तो कॉन्फिडेंस अपने आप ही आप में आ जाएगा। अब बात करते हैं कि वो क्लैरिटी आए कैसे। ठीक है, चलो मैं आपको बताती हूँ कि वो क्लैरिटी कैसे लेकर आनी है IELTS में। IELTS करने से पहले जब कर भी रहे हो तो कोई बात नहीं, आप अपने डाउट्स वो पहले क्लियर कर लो अच्छे से। ठीक है, मैं उसके रिगार्डिंग बहुत सारी वीडियोस बना रही हूँ, आप वो मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। अब देखिए, ये है वो बेसिक ग्रामर रूल्स जो आपको पता होने चाहिए IELTS करने से पहले। पहले है टेंसेस। देखिए, प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर के बारे में जितने भी टेंसेस हैं वो आपके क्लियर होने चाहिए। मैंने उसके रिगार्डिंग वीडियोस डाल दी हुई हैं, कोई भी डाउट आपका नहीं रहना चाहिए। ठीक है, फिर है हेल्पिंग वर्ब्स। हेल्पिंग वर्ब्स आपके सारे क्लियर होने चाहिए, किसके साथ इज एम आर लगता है, कहाँ लगता है, हैज़ हैव हैड कहाँ लगता है, अ, किस सिचुएशन में हम इसका इस्तेमाल करते हैं, ये सारी चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए। मॉडल वर्ब्स आपके सारे क्लियर होने चाहिए, can, could, could have, would, would have, may, might, use to और भी बहुत सारे। ठीक है, ये, अ, फिर उसके बाद आर्टिकल्स आपको पता होने चाहिए। आर्टिकल्स आप बोलोगे ए एंड द हमें पता है, बट एक्चुअल में आपको नहीं पता होता। जब भी आप सेंटेंसेस बनाते हो आप हमेशा आर्टिकल्स में गड़बड़ करते हो और इन्हीं आर्टिकल्स से क्या होता है, आपकी मिस्टेक्स हो जाती हैं IELTS में, जिससे कि मार्क्स कट जाते हैं। और ये जो Basics होते हैं ये IELTS सेंटर में नहीं करवाए जाते हैं। ठीक है, आपको एडवांस लेवल ही करवाया जाता है और डिटेल में आपको ये चीज़ें नहीं करवाई जाती। मैं आपको अपने चैनल पे हर वीडियो, इन सब के ऊपर मैं वीडियोस बना रही हूँ और आपने क्या करना है, उन वीडियोस को देखना है। जैसे ही आप वो वीडियोस देख लेंगे आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, तो सबसे पहले आपको ये सारे डाउट्स जो हैं वो क्लियर करने हैं। देन मैं आपको बताऊंगी कि IELTS की प्रिपरेशन करनी कैसे है। उसके रिगार्डिंग भी मैंने बहुत सारे क्यू कार्ड्स वगैरह डाले हुए हैं स्पीकिंग के रिगार्डिंग, और भी मैं आपको हर चीज़ बताऊंगी क्यू कार्ड्स प्रिपेयर कैसे करना है, उसके लिए आपको मेरे चैनल पे जाके वो वीडियोस वॉच करनी पड़ेंगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप पहले क्लियर कर लो, चाहे तो आप जा सकते हो मेरे चैनल पे, वहाँ पे मैंने बनाई हुई है, वहाँ पे सर्च करो और आपको मिल जाएंगे इसके रिगार्डिंग वीडियोस। और जब आपका कोई डाउट नहीं रहेगा तो आपको IELTS बहुत इजी लगना शुरू हो जाएगी। देन मैं आपको कुछ ट्रिक्स शेयर करूँगी जिसकी वजह से आप अच्छे बैंड ले सकते हो। ओके, बस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी मैं न्यू वीडियोस ले डालूँ इसमें आपको प्रॉपर नोटिफिकेशंस आ जाएं। ओके, अगर आपको कोई भी और डाउट है तो कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि किस चीज़ में आपको सबसे ज़्यादा डाउट्स आते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.